हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका संकल्प स्टडी पॉइंट में। तो दोस्तों, लोक सेवा आयोग की तरफ से एक नोटिफिकेशन यानी कि प्रेस विज्ञप्ति आप लोगों को देखने को मिली होगी। इसमें दोस्तों जो वो अभ्यर्थी थे हमारे, जिन 35 अभ्यर्थियों के साथ हम कह रहे थे कि लोक सेवा आयोग ने रिजल्ट जारी करने के बाद उनको जो फाइनल लिस्ट है उससे बाहर किया हुआ था, तो दोस्तों उसमें क्या कारण रहे थे आयोग के कि उनको बाहर किया गया था, आयोग के द्वारा एक प्रेस विज्ञप्ति दी गई है। इसमें क्या चीज़ें बताई गई हैं उन अभ्यर्थियों को बाहर करने के मामले में, आखिर उनके क्या डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं थे या फिर उनको किस विधि से बाहर किया गया है, मेरिट लिस्ट से बाहर करने का जो उनका कारण है वो लोक सेवा आयोग के द्वारा आज अपनी वेबसाइट पर डाल दिया गया है। तो दोस्तों दिनांक है 30 मई 2023, यानी कि कल का नोटिफिकेशन है। मैं आपको इसके बारे में विस्तारपूर्ण तरीके से बताऊंगा कि इसमें जो हमारी पुलिस आरक्षी जो परीक्षा हुई थी उस पर जो हमारे 35 अभ्यर्थियों को दोस्तों इसमें बाहर किया गया था वो क्यों किया गया था, और जो आ, सोशल मीडिया पे वायरल हो रही हैं चीज़ें तो उन पर भी रोक लगाने के लिए आयोग के द्वारा ये प्रेस नोट निकाला गया है। तो दोस्तों देखिए इसमें क्या चीज़ें कही गई हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में आपको मैं अवगत कराऊंगा। एकत द्वारा सूचित किया जाता है कि 21 पाँच 2023 को घोषित उत्तराखंड पुलिस आरक्षी पीएससी आईआरबी पुलिस फायरमैन अग्निशामक पुरुष महिला परीक्षा 2021 के चयन परिणाम में पर्वतीय क्षेत्र के आधार पर शारीरिक मानक में छूट को लेकर विभिन्न माध्यमों से भ्रामक तथ्य प्रसारित किए जा रहे हैं। इस संबंध में अवगत कराना है, पुलिस मुख्यालय द्वारा उपलब्ध कराए गए डाटा के आधार पर कुल एक लाख तीस हजार चार सौ उनतीस अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता एवं मानक परीक्षा में सफल घोषित किया गया, जिसमें नवासी हजार दो सौ छिहत्तर अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में पर्वतीय क्षेत्र का दावा किया गया था। फिर कहता है लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकार के आधार पर कुल 2619 अभ्यर्थियों को अभिलेख सत्यापन आमंत्रित किया गया, जिसमें 477 अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में पर्वतीय क्षेत्र का दावा किया गया था। अच्छा दोस्तों, जो ये सेलेक्टेड अभ्यर्थी थे इसमें से सिर्फ 477 अभ्यर्थी ही ऐसे हैं, आप लोग देखिएगा 477 अभ्यर्थी ही ऐसे हैं उस यानी कि दो हज़ार एक छः सौ उन्नीस अभ्यर्थियों में से जिनने क्या करा है, हिल सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन आवेदन के समय पे यस करा हुआ है। फिर कहता है कि अंतिम चयन परिणाम दिनांक 21 मई 2023 में सफल घोषित 1520 अभ्यर्थियों में से दो सौ सड़सठ ऐसे अभ्यर्थी सफल घोषित हुए हैं जिनके द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में पर्वतीय क्षेत्र पर दावा किया गया तथा उक्त दावे के सापेक्ष पर्वतीय क्षेत्र प्रमाण पत्र आयोग के प्रस्तुत किया गया है। अब ये कहता है क्योंकि वो 2600 तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए गए थे दोस्तों। अगर बात करें अंतिम चयन की, जो 1520 अभ्यर्थी थे दोस्तों, उन 1520 अभ्यर्थियों में से भी दो सौ सड़सठ ऐसे अभ्यर्थी थे, यानी कि 267 ऐसे अभ्यर्थी थे हमारे जिनने अब ऑनलाइन आवेदन करते समय हिल सर्टिफिकेट के ऑप्शन पे यस करा हुआ था और उन लोगों ने अपना हिल प्रमाण पत्र भी वहाँ पर प्रस्तुत किया हुआ था।
फिर उसके बाद बात करते हैं ऐसे 35 अभ्यर्थी जिनका अभ्यर्थन अंतिम चयन परिणाम घोषित किए जाने के पूर्व ही निरस्त दिया गया है, में से 19 अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में पर्वतीय क्षेत्र हेतु छूट का लाभ प्राप्त करने संबंधी कॉलम नो अंकित किया गया है। कहने का मतलब है दोस्तों, जो 35 अभ्यर्थी हमारे बाहर किए गए हैं ऑनलाइन आवेदन करते हुए, उनमें से 19 ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने हिल सर्टिफिकेट यस और नो, हिल सर्टिफिकेट यानी कि आप ऊंचाई या फिर सीने की माप में छूट चाहते हैं, यस और नो के ऑप्शन पर 19 अभ्यर्थियों ने नो का ऑप्शन दिया है, ऐसा आयोग का कहना है। फिर उसके बाद देखिए, चार अभ्यर्थी द्वारा अभिलेख सत्यापन के समय पर्वतीय क्षेत्र हेतु छूट का लाभ प्राप्त नहीं प्रदान किए जाने संबंधी प्रार्थना पत्र प्रस्तुत किया गया है, जबकि 11 अभ्यर्थियों के द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में पर्वतीय क्षेत्र हेतु छूट का लाभ प्राप्त करने संबंधी कॉलम में यस अंकित किया गया है, किंतु आयोग के पर्वतीय क्षेत्र प्रमाण पत्र उपलब्ध नहीं कराया गया। और दोस्तों यस करने के बाद वहाँ पे पर्वतीय जो क्षेत्र, पर्वतीय क्षेत्र के जो प्रमाण पत्र होते हैं दोस्तों, उसको वहाँ पर उपलब्ध नहीं कराया गया है। और दोस्तों जो चार अभ्यर्थी थे उनके द्वारा सत्यापन के समय पर्वतीय क्षेत्र हेतु छूट का लाभ प्राप्त नहीं प्रदान किए जाने के संबंध में प्रार्थना पत्र भी वहाँ पर क्या किया गया है, प्रस्तुत किया गया कहता है। अब उसके बाद देखिए, कतिपय अभ्यर्थियों के द्वारा संबंधित श्रेणी उपश्रेणी कट ऑफ मार्क्स के अधिक अंक प्राप्त होने के बावजूद चयन परिणाम हेतु विचारित नहीं किए जाने के संबंध में विभिन्न माध्यमों में गलत तथ्य प्रसारित किए जा रहे हैं। इस संबंध में अवगत कराना है कि प्रश्नगत परीक्षा के विज्ञापन बिंदु संख्या तीन लिखित प्रतियोगी परीक्षा में उल्लेखित प्राविधानुसार ऐसे अभ्यर्थी जो लिखित वस्तुनिष्ठ परीक्षा में न्यूनतम निर्धारित अंक जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस हेतु 45 प्रतिशत तथा एससी एसटी हेतु 35 प्रतिशत धारित नहीं करते हैं, किसी भी पद के सापेक्ष अंतिम चयन हेतु विचारित नहीं किया गया है। भले ही अभ्यर्थी के लिखित परीक्षा और शारीरिक परीक्षा के अंकों का योग उनके ऊर्ध्वाधर श्रेणी के न्यूनतम कट ऑफ मार्क्स से अधिक हो, ऐसे अभ्यर्थी अभ्यर्थियों के अभिलेख सत्यापन हेतु भी आमंत्रित नहीं किया गया है। फिर देखिए, कतिपय अभ्यर्थियों द्वारा विभिन्न माध्यमों से मिथ्या दावा किया जा रहा है कि अभ्यर्थी द्वारा शारीरिक दक्षता परीक्षा मानक के समय प्राप्त अंक अधिक थे, परंतु आयोग द्वारा प्रसारित अभ्यर्थी के प्राप्तांक की सूची में दर्शाए गए अंक कम हैं। इस संबंध में अवगत कराना है कि शारीरिक दक्षता एवं मानक परीक्षा का आयोजन पुलिस विभाग द्वारा किया गया है। उनके द्वारा प्रदत्त शारीरिक दक्षता एवं मानक परीक्षा की सूची के अंकों को यथावत लिखित परीक्षा के अंकों के साथ जोड़कर परीक्षा परिणाम तैयार किया गया है। तो दोस्तों देखिए, जहाँ पर अगर हम बात करें कि फिजिकल में आपके अगर 92 या फिर 94 या फिर 96 जो भी आपके यहाँ पे नंबर रहे हुए हैं दोस्तों, वो जो नंबर हैं वो पुलिस विभाग के द्वारा लोक सेवा आयोग को प्रसारित किए गए हैं। उसके बाद ही जो आपकी लिखित परीक्षा के मार्क मार्क्स हैं उनको टोटल ऐड करने के बाद आपकी मेरिट बनाई गई है। और दोस्तों यहाँ पर जो हमारे अभ्यर्थी थे, जो लगभग 35 अभ्यर्थी बाहर हुए थे दोस्तों, तो कहीं ना कहीं आप लोगों को पता चल चुका होगा कि आप लोग क्यों बाहर हैं, क्योंकि आप लोगों के द्वारा यहाँ पे हिल सर्टिफिकेट का ऑप्शन में नो किया गया है और अंतिम चयन सूची के माध्यम से भी वहाँ पर भी आपकी हिल नहीं लगी हुई है, जहाँ पर जो सीने की माप और वो है वो आपको उसमें आपको बाहर किया गया है। बाकी अगर दूसरी बात अगर करें दोस्तों, तो यदि अगर आप लोगों के उसमें अगर नो का ऑप्शन है तो आप लोगों को फिजिकल एग्जाम में भी पास नहीं करना चाहिए था, क्योंकि आप लोग फिजिकल एग्जाम में अगर पास हैं तो रिटर्न तो आप लोग ऑब्वियसली देंगे। और लास्ट टाइम पे ये चीज़ आपको डीबी के टाइम पे भी नहीं बताई गई। डीबी के बाद जब रिज़ल्ट प्रसारित किया जाता है उससे लगभग दो चार घंटे ही पहले बताई जाती है, तो कहीं ना कहीं इसमें आयोग की भी लापरवाही हम मानने को इसमें मानेंगे दोस्तों, क्योंकि साफ सी बात है यदि अगर आप लोगों को हिल सर्टिफिकेट अगर नहीं लगा है, अगर नो उस पर था, तो फिजिकल के बाद जब रिटर्न हुआ आपका, रिटर्न के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे उस समय आप लोगों को बाहर कर देना चाहिए था। जो आपको इतने अंत में लास्ट यानी कि रिजल्ट प्रसारित होने के दो घंटे पहले किया गया था, वो थोड़ा सा अजीब था, थोड़ा सा गलत था। और अगर बात करेंगे कि आप लोग अगर क्यों बाहर हैं, तो आप लोगों को इसका जवाब लोक सेवा आयोग के द्वारा दे दिया गया है कि आप लोगों के द्वारा हिल सर्टिफिकेट का प्रयोग किस तरीके से करना था और किस तरीके से आप लोगों ने किया। इसके माध्यम से लोक सेवा आयोग ने एक प्रेस विज्ञप्ति दी है जो हमारी 30 मई 2023 की है दोस्तों। यदि अगर आप लोग फिर भी सेटिस्फाइज हैं तो ठीक है, अगर सेटिस्फाइज नहीं हैं तो आप लोग अभी भी जाके यानी कि लोक सेवा आयोग के कार्यालय में जाके आप लोग यहाँ पर दोबारा से इन चीज़ों के बारे में पूछ सकते हैं कि क्या त्रुटियाँ रही हैं। और यदि अगर आप लोगों में से किसी का यदि अगर इन जो सूचियाँ दी हैं इसमें इन सूचियों के अतिरिक्त आप लोगों के सभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बावजूद भी अगर यदि नाम नहीं है तो आप लोग आयोग के कार्यालय में बात करें, क्योंकि आयोग ने कार्यालय में जब बात हुई थी तो उनका साफ शब्दों में कहना था कि जो भी आपकी दिक्कत है आप लोग लिखित माध्यम से हमें प्रसारित करें तो हम उसका जवाब दे पाएंगे करके इससे पहले आयोग ने बताया था। तो दोस्तों यदि आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी हुई हो तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ चैनल को ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।